पूर्ण संतों के वाणी वचन भी अनंत हैं और उनमें एक बहुत बड़ा हिस्सा उपदेश के वाणी वचनों का ही है, ज़रूरत भी उसकी है। और उनका विस्तार इतना है कि उलझाड़ खड़ा हो जाता है। तो बाप जी साहब ने बड़ी दया की प्रेम प्रकाश ग्रंथ में। वैसे ही बहुत सार यानी अमृत अमृत सब वाणी वचनों का, संतों के उपदेश का, संतों के सिद्धांत का, बाप जी साहब का जो सिद्धांत था, उसका सार सार इतनी सरल भाषा में फरमाया, मौज है, दया है उनकी। तो इस उपदेश के अंग में भी बहुत ही सार सार की बातें, और ये जो खास तौर से इस समय जो बोला गया, जो वाणी बाप जी साहब की बोली गई, कुछ गिनती की बातें हैं, लेकिन यदि इनको उनकी दया हो हम पर और अपन अपना पाएँ, अमल में ला सकें, तो इतने से ही हम लोहे से कंचन हो ही जाएँगे। और इस इस भजन के आखिर में तो बाप जी साहब का स्वयं का फरमान है कि भाई फिर किसी किस्म का डर नहीं है, संशय रखने की ज़रूरत नहीं है। ये बाप जी साहब के मुखारबिंद से दिया हुआ हम लोगों को आशीर्वाद है, उनका वचन है, उनकी प्रतिज्ञा है, डर नहीं रहेगा। तो असली फ़ायदा या असली हमारा लाभ तो होगा इनके पालन करने से। और जितनी बातें संतों ने फरमाई और बाप जी साहब ने जो उपदेश के अंग में फरमाया, तो एक बड़ी बड़ी ही सुंदर विधि बाप जी साहब ने इसमें स्वयं अख्तियार की कि सारी उपदेश की बातें मन को ही कही गई है। इस भजन में तो मन का नाम नहीं है, लेकिन बाकी के जो उपदेश के अंग में जितने भजन बाप जी साहब के हैं, उन सब में मन को ही शिक्षा दी गई है। मन को कहा गया कि हे मन, तू ये बात मान ले, क्यों कष्ट उठाता है, क्यों घबराता है, क्यों माया जाल में फंसा हुआ है, क्यों आवागमन में फंसा हुआ है। सरल बात है छूटना, बात थोड़ी सी है मानने की। हम वाणी वचन बोलते तो अक्सर हैं ही, और पालन अक्सर भी नहीं करते, कभी भी नहीं करते। यही हमारे, हमारी विडंबना है। ये हमारे साथ एक माया का, हमारे मन का, हमारे मलिन स्वभाव का हमारे साथ एक गंदा मजाक है। पढ़ते रोज हैं। कारण ऐसा है कि जो बाप जी साहब की, माता जी साहब की ठोकर खाए हुए हैं, वो सत्संग में हाजिरी देते हैं और खुश होके देते हैं, प्रसन्न होके देते हैं, और ये बहुत बड़ी बात है। वो सब लोग वंदनीय हैं, पूजनीय हैं हमारे लिए, जो सत्संग में खुश होकर के जा कर के बैठते हैं। सत्संग का जब समय होता है तो उसे बोझ और भार नहीं मानते। ये उन पर बाप जी साहब की दया है। तो अब संतों ने, बाप जी साहब ने फरमाया, बात इतनी मान गर, गर का मतलब है अगर। तो क्या फरमाया, थोड़ी सी बात यदि तू मान सके तो हमारा निश्चित ही सारा डर मिट जाएगा। और सबसे ज़रूरी बात इसमें क्या है, करना गुनावन छोड़ दे। अभी अभी अपन ने विचार किया कि सत्संग में कुछ जो खास तौर से जो पुराने सत्संगी हैं उनके ऊपर बाप जी साहब की बड़ी कृपा है कि सत्संग में खुश होकर के जाते हैं, नियमित तौर पे जाते हैं, और ये उनकी बड़ी कृपा है। लेकिन शब्द उसमें भी जुड़ा हुआ है, लेकिन परंतु करना गुनावन छोड़ दे। गुनावन शायद हमारी अभी छूटी नहीं है और इसके छोड़े बगैर कुछ लाभ हुआ भी नहीं है, ज़्यादा कुछ नहीं हुआ। बाप जी अपनी मौत से, अपने विरुद्ध से, अपनी दयालुता से प्रसन्न होकर के हमारे सब काम निभाते हैं। ये उनकी अतिरिक्त कृपा है। हमने ऐसा सत्संग में जाकर के भी कोई कमाई नहीं कर ली। कमाई तब होती जब गुणावन छूट जाती। गुणावन छूट जाती तो फिर क्या करते? गुणावन छूट जाती तो सच्चा या ढंग का सुमिरन, जिस सुमिरन से लाभ होता है वो सुमिरन कर पाते। गुणावन यदि छूट जाती तो विनती प्रार्थना जो हमें बाप जी साहब ने और सब संतों ने सिखाई, उसको हम उसी तरीके से कर सकते हैं कि जिससे वो बाप जी के दरबार में मंजूर हो जाए। यदि गुणावन छूट जाती तो जो उपदेश के वचन बाप जी साहब ने फरमाए, हमने उनके स्वयं के मुखारबिंद से उस समय भी सुने और आज भी उनके वाणी वचन हमारे पास उपलब्ध हैं, और ऐसा ही सब दूसरे संतों ने भी फरमाया। यदि हम गुणावन छोड़ पाते तो वो उपदेश के वचन क्या हैं? पारस हैं। खोटे लो, हम लोग खोटा लोहा हैं, छू जाए तो सोना हो जाएंगे।
बाप जी का नाम भी पारस है, बाप जी का उपदेश भी पारस है, बाप जी का जो घट में दुनियात्मक शब्द का रूप है वो भी साक्षात पारस है। हम किसी से भी तो नहीं छुए, छुए नहीं, दूर से देखते हैं। पारस को लोहे के सामने दो चार युग तक पड़ा रहने दो, लोहा सोना नहीं होगा। छू जाए तो एक बार में ही सोना होगा। और हमारी समस्या भी यही है। आमने सामने होने का मतलब हम सत्संग में जाकर के बाप जी के उस दरबार में, उस दिव्य दरबार में हम जाकर के मत्था टेकते हैं, हम वहाँ जाकर के उनके दरबार में हाजिरी देते हैं, उनके समय में भी देते रहे और सोना तो नहीं हुए। तो रुकावट है हमारी गुणावन, हमारा मन का संकल्प विकल्प वाला, कल्पनाएँ उठाने वाला जटिल और गंदा स्वभाव छोड़ता ही नहीं। कुछ तो मन का स्वभाव जटिल है, संस्कार बहुत ज़्यादा प्रबल हैं। और थोड़ी सी बात दूसरी इसमें और है, वो है कि हमारी कोशिश भी कमज़ोर है। हमें इस बात का, मान लो गुनावन हमसे न छूटे तो हमें अफसोस कब होता है? यदि अफसोस नहीं होता तो इसका मतलब हमें गुणावन नहीं छूटने का सच्चा दुख भी नहीं हुआ, सच्चा पश्चाताप नहीं हुआ, हमने बाप जी से फिर सच्ची मदद मांगी नहीं। यदि हम सच्ची कोशिश करते, और निश्चित बात है कि हमारी कोशिश से मन गुणावन छोड़ देगा, इसकी संभावना नहीं है। हमारी कोशिश कितनी होगी? वो एक भजन में है कि गिरगिट पौरुष करे कहाँ लग, दौड़ कंडोरे जाए। हम कोशिश करेंगे, मेहनत करेंगे, कितनी करेंगे। गिरगिट आमतौर पर किसी पेड़ पर रहता है, वहीं उसका जन्म हो जाता होगा, उसके माँ बाप वहीं जन्म होता है, फिर उसके बाद में वो उसी पेड़ या आसपास की झाड़ी में रहता है। और शायद वो अपने जीवन काल में उस पेड़ से सौ मीटर के दायरे से बाहर कभी जाने का उसका काम नहीं पड़ता, जाता ही नहीं। आसपास उतरता है पेड़ से, आसपास घूम के उसी पेड़ पे चढ़ जाता है। सौ मीटर से ज़्यादा जिसने दुनिया नहीं देखी वो बेचारा पौरुष करेगा तो क्या कर लेगा।
दौड़ करके कहाँ तक जाएगा? और यही बात हमारे साथ लागू होगी कि यदि हम कोशिश करेंगे गुणावरण छोड़ने की, तब भी हम कितनी कर लेंगे, सफल नहीं होंगे। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि कोशिश नहीं करें। इसका मतलब है सच्चे मन से कोशिश करें, जी जान लगाकर कोशिश करें, और फिर भी यदि हमारा मन गुणावन नहीं छोड़ेगा और सचमुच में नहीं छोड़ेगा, तब बाप जी से जब मदद मांगेंगे तो हमारी कोशिश करने पर हम सफल नहीं होंगे, तो हमारा अहंकार कुछ गड़ेगा। और दीन भाव से यदि हम प्रार्थना करेंगे, सच्ची मदद मांगेंगे, तो वो बाप जी के दरबार में सुनी जाएगी, हमारी सुनवाई होगी और हमारी कोशिश पर बाप जी रीझेंगे कि बेचारा कोशिश तो काफ़ी कर रहा है, इसका मन बड़ा शैतान है, ये क्या करे। तब बाप जी जब द्रवित हो जाएंगे, जब बाप जी रीझ जाएंगे, तब उनकी जब कृपा होगी, तब मन गुणावन छोड़ेगा। अब ये प्रोसीजर यानी ये तरीका है, स्टेप बाय स्टेप चले, यानी कदम बर तब कदम चले, सीढ़ी दर सीढ़ी चले। तो इस तरह से पहले ही सीढ़ी हुई कि सच्चे जी जान से हम कोशिश करें। दूसरा कारण काम ये करना है कि कोशिश सफल नहीं है तो बाप जी से दीन भाव से, अब अपना अहंकार समाप्त हो जाना चाहिए कि मैं भी कुछ कर लूँगा, क्या कर लेंगे। पाँच मिनट घड़ी देख करके यदि निश्चल रख सके मन को तो बलिहारी है उस सत्संगी की, नहीं कर पाएंगे इतना। एक सत्संगी भाई ने कुछ दो तीन साल पहले मेरे को कहा था कि रात को मैं उठा और मैंने सोचा कि आज तो सुमरण कर रहे हैं तो सुमरण करते वक्त पूरा ध्यान रखूंगा कि मन को सुमरण से अलावा कहीं जाने ही नहीं देना है।
अच्छा बांध दे।
कोशिश करूंगा, ध्यान रखूंगा, सावचेत रहूंगा, सब कुछ सोच करके बाप जी को प्रणाम करके और वो सुमरण शुरू किया।
हाँ हाँ।
तो उसने जब बताया बाद में कि मुझे याद है कि दो या तीन नाम तो आए होंगे सतगुरु दयाल के, बस चौथा तो शायद नहीं आया। और फिर मन कहीं चला गया, लंबे चौड़े हिसाब में लग गया, और उसके बाद में आधे घंटा पौन घंटा बाद में जब देखा कि अरे समय तो पूरा हो गया, तब विचार किया कि अपन ने इतनी देर तक क्या सोचा, सारे ही प्लान सोच लिया, हिसाब किताब भी कर लिया, सब कर लिया।
सब फेल कर दिया।
तो पाँच मिनट तो बहुत बड़ा होता है। सतगुरु कबीर साहब ने फरमाया, मन थिर तन थिर मन थिर बचन थिर सूरत निरत थिर होय, कहें कबीर इस पलक को कल्पन पावे कोई।
इस पद को
इस एक क्षण को जिसके अंदर हमारा तन थिर, मन थिर, सुरत भी थिर और निरत भी थिर। अब ये निरत क्या है? ये सुरत का जो है ना शब्द खोजने वाला अंग है, जब जो सुरत शब्द की खोज में लगी है। अभी तो अपन दुनिया के अंदर अभी इसी भजन में आएगा कि सुरता गगन में छोड़ दे, वहाँ छोड़ने के बाद निरत शुरू होगी।
छोड़ दे।
अभी अपने निरत वाली दशा कहाँ है? तो अगर ऐसा हो सके तो कबीर साहब ने फरमाया कि ऐसा तो क्षण कभी कल्प किसको कहते हैं?
चार बार सतयुग आवे।
नौ सौ छिन में चौकड़ी का एक कल्प होता है, एक चौकड़ी में चार चार युग होते हैं, सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग।
हाँ एक अरबों खरबों असंख्यात
चौवालीस लाख कितने हज़ार वर्ष का तो एक चौकड़ी, फिर नौ सौ छिन में चौकड़ी। उतनी कोशिश करने पर भी ऐसा होता नहीं है। कब होगा? तो इसका मतलब फिर आगे जिन भक्तों के काम बने तो वो कैसे बने? वो बनेंगे बाप जी की दया होने पर। तो दया कब होगी? जब हम सच्ची कोशिश करेंगे, अहंकार रहित होकर के करेंगे और सच्ची प्रार्थना करके सच्ची मदद मांगेंगे, दीनता हमेशा बनी रहेगी, तब बाप जी की दया होगी, तब काम बनेगा। बात मीठी सबसे कर, एकांत में नित्य ध्यान धर। जगत में कुछ बहुत जरूरी बातें जो है वो तो सत्संगियों को बड़े ज़्यादा संयम नियम बहुत लंबे चौड़े होते हैं। प्राण अष्टांग योग में पांच यम हैं, पांच नियम हैं, और फिर एक एक नियम के अंदर उसके भेद हैं, कई अंग हैं। वो ज्ञान का मार्ग है और बड़ा उलझाड़ है। अपना तो सरलता वाला रास्ता है, भक्ति मार्ग है, प्रेम का रास्ता है। अब प्रेम के रास्ते पे आते ही या प्रवेश करने के पहले, प्रेम की पोल में घुसने के पहले, यदि मैं कड़वा पहले से बोलता हूँ और सोचूं कि इस प्रेम के मोहल्ले में, बाप जी की प्रेम की सत्संग में, प्रेम के दरबार में मुझे भी प्रवेश मिल जाए, जो कि मैं तो बैठा तो आप सब प्रेमियों के बीच में हूँ, लेकिन प्रवेश मिलना अलग बात है। और मैं कड़वा बोलता हूँ और जो मेरे अंदर तो ये बड़ी भारी खराबी है, तो फिर प्रेम की पोल में तो प्रवेश नहीं मिला। शुरुआत ही मीठे बोलने से होगी। बाप जी से प्रेम करेंगे, ये तो बहुत दूर की कोड़ी है, करना तो है, लेकिन अभी जो मेरे पास में सत्संगी भाई बैठे हैं, जिनके बीच में मैं रहता हूँ, मैं उनसे ही प्रेम से बात नहीं कर पाऊँगा। सोचूंगा, फिर सोचता हूँ बाप जी से प्रेम करने के रास्ते पर मैं अब आ गया हूँ, सूरवीर हूँ, तैनात हो गया हूँ, तो वो सब धोखा ही है मन का। बात मीठी सबसे कर, ये बाप जी का हुक्म है भाई, कम बोलो, ज़्यादा बोलने की जरूरत नहीं है। न बोलो तो कोई बात नहीं, कड़वा तो मत बोलो। बात मीठी सबसे कर, एकांत में जब समय बचेगा, कम बोलेगा तभी समय बचेगा, ज़्यादा बोलने हताइयाँ ही हताइयाँ ही हताइयाँ और और हताइयाँ अभी बाकी रह गई है करनी, तब तो कभी समय मिलेगा ही नहीं। एकांत में ध्यान किसका करेंगे? तो समय भी बचाना है, इसलिए जगत के सब काम कम करने हैं और बोलना तो फालतू काम है।
हरिराम जी महाराज हुए हैं सींथल में। आपने फरमाया है कि भाई आप लोग दुखी क्यों हो? ज़्यादा बोलते हो इसलिए दुख हो। कई कारण है, लेकिन ये भी एक बहुत बड़ा कारण है। जन हरिया संसार में बहु बोल्या बहु दुख। ज़्यादा बोलोगे तो ज़्यादा दुख पाओ।
बहु बोलिया बहु दुख।
जन हरिया संसार में बहु बोल्या बहु दुख।
बहु दुख।
चुप रहिए हरि सुमिरिए जो चावे जीव सुख। यदि जीव का सुख चाहते हो तो चुप रहो और बाप जी के नाम का सुमरण करो। उसी समय को बचा करके तो चुप भी रहने से समय बचेगा और बाकी जगत के प्रपंच वाले काम भी अपन बहुत ज़्यादा हैं, उनमें भी समय दूसरा बहुत जाता है। तो इन सब को बचा करके बाप जी साहब ने कहा कि एकांत भी ढूंढो। एकांत का मतलब क्या? वो जो पुराना समय था, जाकर के हिमालय की गुफा में बैठ करके भी भजन सुमरन करने का समय हुआ करता था, वो तो बीत गया। अब तो किसी पराए गाँव के अंदर अपने मुल्क में ही हो और जावे तो लोग कहेंगे, ये कौन आदमी क्यों आया है? गाँव का सरपंच और पंच आज के कहेंगे, भैया तुम कौन है, यहाँ क्यों आए हो? और नहीं रहने देंगे। और अनजान जगह जाकर के रहना तो अब समय धीरे धीरे बदल गया है। और एकांत का असली मकसद कुछ और भी है। एकांत मन की दशा का नाम है। बाहर भी उसका एक रूपक ज़रूर होता है कि बाहर ज़्यादा भीड़ भाड़, ज़्यादा प्रपंच वाले काम, वो एकांत में बाधक हैं। ज़्यादा ताम जाम, ज़्यादा सजावट, ज़्यादा बड़े बड़े आयोजन, दिखावटी आयोजन, ज़्यादा पैसा जिनमें खर्च होता है, ज़्यादा लोग जिनमें इकट्ठे होते हैं। सत्संग में भी यदि गाजे बाजे बजाए जाते हैं, राग रागनियाँ गाई जाती है, पैसे दे करके गवैयों को बुलाया जाता है, तो सत्संग में भी प्रार्थना समाप्त हो जाती है, कहाँ रहती है फिर? फिर वहाँ पे भी एकांत नहीं। तो परमार्थ का रूप ही कलयुग में ऐसा होने जा रहा, हो रहा है। लेकिन अपने को तो बाप जी ने जो रास्ता बताया उस पर चलने की कोशिश करनी है। यहाँ पे एकांत मन का ज़रूर लाया जा सकता है। यदि मैं अपने मन में सबसे बात करते हुए भी उसमें रुचि नहीं है मेरी, कम बोलता हूँ, ज़्यादा बात बढ़ाना नहीं चाहता, फालतू बात अपने दिल, किसी ने बोली मैंने अपने दिल में उसको घुसने ही नहीं दिया और फालतू बात का जवाब नहीं दिया, फालतू काम कम कर दिए, तो एकांत का एक बड़ा हिस्सा अपने को भी मिल जाता है। तो संतों ने फरमाया, बाप साहब का हुक्म है, एकांत में बैठ करके ध्यान धर। ध्यान किसका करना है? इस भजन को आज अपन ने विचार करने के लिए चुना ही इसीलिए है क्यों हमेशा ये घोषित उपदेश है सब संतों का और बाप जी साहब का कि ध्यान करना है गुरु स्वरूप का। और ये कोई बदलने वाला नियम नहीं है। जो गुरुदेव हैं, जिनसे नामदान मिला है, उनके स्वरूप का ध्यान करना है। ये अकाट्य सत्य है, कभी बदल नहीं सकता, जुग पलट जाएँगे, खंड ब्रह्मांड पलट जाएँगे, यही रहेगा। लेकिन इसके अंदर, उसके अंदर एक पेच और है, उसको बाबजी साहब ने इशारे में कहा, वो आगे आएगा, उस समय अपन विचार करेंगे ध्यान किसका करना। सतगुरु की आस कर तू जग की आशा तोड़ दे। अब कहते हैं, दूसरी रुकावट क्या है? जगत की आशा नहीं छूटी, आशा नहीं छूटी तो जगत से संबंध कभी कभी नहीं टूट पाएगा हमारा। जगत की चाहनाएँ बाकी है और उन चाहनाओं को जगत के साधनों से पूरा करना बाकी है, तब तो फिर मुश्किल है बाप जी से नाता जोड़ना। दो स्टेज हो गई इसके आशा का, एक तो जगत की चाहनाएँ और उन चाहनाओं का है ना जगत की इच्छाएँ, और इन इच्छाओं को पूरा करने के लिए जगत के साधन यानी मैं अपना सामर्थ्य, मेरा शरीर, मेरा बल, मेरी समझदारी, मेरा धन संपत्ति, मेरे कुटुंब परिवार के लोग, मेरे मित्र बंधु बांधव, ये सब जो है ना ये जगत के साधन हैं। और जगत की इच्छाएँ यानी शरीर का सुख, परिवार का सुख, परिवार की बढ़ोतरी, नाम मान बढ़ाई मिले जगत में, धन संपत्ति इकट्ठा हो जाए, ज़्यादा मकान जायदाद बनावें, अच्छी अच्छी शादी ब्याह करें, बच्चों का भविष्य सुरक्षित करें। अभी अनंत है चाहना है, अभी सीमा कहीं समाप्त होने वाले नहीं है। यह तो है जगत की आशा, और फिर जगत की आशा को पूरा करने के लिए बंधन करने वाले उपाय। बाप जी साहब ने फरमाया भाई इनको तो छोड़ना पड़ेगा, न तो जगत की ज़्यादा चाहनाएं रखे, और जो बहुत ज़रूरी यानी कि जिनसे बचा ही नहीं जा सके, पेट भरना जितनी, तन ढकने जितनी, कोई दुख सुख आ पड़े तो पहला हुक्म ऐसा नहीं है कि उसके लिए बाप जी से प्रार्थना करे, पहला आदेश है कि हिम्मत पूर्वक उसको सहन करे। यदि सहन करने की सीमा में नहीं हो तो जो शरणागत है वो अपने बाप जी से प्रार्थना कर भी सकता है, और हिम्मत मांगे उनसे, उनको सहन शक्ति मांगे। और यदि उसके बावजूद भी सहन नहीं होता तो दूर करने की प्रार्थना भी कर सकता है, बशर्ते की तकलीफ ज़्यादा हो और सहन होने की सीमा के बाहर हो।
हालांकि ये कोई बहुत अच्छा तरीका नहीं है, सहन करना ही अच्छा तरीका है। फिर भी जो जिसकी शरण है वो अपना दुख किससे कहेगा? हनुमान जी के आगे संकट के लिए, संकट निवारण के लिए प्रार्थना कर दी, हाथ फैला दिया, तब तो मामला बिल्कुल ही डूब जाएगा। या हनुमान जी से मेरा मतलब ऐसा नहीं, अपने हनुमान जी से कोई विरोध नहीं है, किसी भी दूसरे इष्ट के आगे हाथ नहीं फैलाया जा सकता। हनुमान जी क्यों, उनके मालिक, उनके स्वामी भगवान राम हो तो क्या हुआ। अपना जो इष्ट है, जय कर मन रस रम जाय सन तई ते सन काम। जिसका मन जिससे रम गया उसको उसी से काम होना चाहिए, उसी से वास्ता, बाकी लोगों से किस बात का वास्ता। अपना यदि एक शरण ले ली तो बाप जी दुख दूर करें या नहीं करें, हमारी प्रार्थना आज सुने कि कल सुने कि परसों सुने कि नहीं सुने, उनकी मौज, जैसे वो रखेंगे वैसा ही रहना, प्रेम से रहना। लकवा हो जाए तो फिर बुटाटी नहीं जा सकते। फिर बाप जी है ना सुनने वाले, बुटाटी में कौन दूसरा बैठा है। जगत के लोग जाते हैं, उनका दुख तकलीफ वहाँ दूर होती है तो होने दो ना, अपने उनके बाप जी से संबंध नहीं है, अपने हैं ना, अपन तो उनकी संतान है, उनकी शरण ली हुई है। तो जग की आशा छोड़ना है तो उसमें ये न बुटाटी जाने, न बुटाटी वालों से मेरा कोई नाराज़गी है, न उनकी निंदा कर रहा हूँ, न मैंने हनुमान जी की निंदा की है। मैं बात का मंतव्य समझने के लिए एक जो सामने आता है वो उदाहरण दे दिया जाता है। इसका मतलब यह है कि किसी के भी सामने हाथ नहीं फैलाना। भुगत लेंगे मंजूर है, कोई बात नहीं, भुगत लेंगे, इससे ज़्यादा क्या होगा। वहाँ जाने वाले भी मरते हैं, वहाँ फेरी देके आने वाले कौन से अमर होते हैं। और यहाँ तो इन्हीं ढाणियों के अंदर एक लकवा हो गया था अपनी दादी को, पुरखा की माता को, माता जी को, और भगत जी मौजूद थे और उन्होंने कहा कि राजू जी, राजू छोटे भाई थे, राजू जी तो बोला राजू देख हिम्मत रखना, कुछ नहीं होने वाला है, मैं बैठा हूँ यहाँ पाठ करता हूँ और करते जाऊँगा। वो सूरवीर थे, कौन? भगत जी। शायद 200-300 कितने पाठ राजू जी सुनते नहीं है, अब ये इन्होंने सुना ही दी दिया।
हाँ करेंगे हाँ करता ही है।
शायद डेढ़ दो दिन तक करते ही गए पाठ, बीच में उठे पेशाब करके आए, वापस बैठ गए।
चौबीस चौबीस घंटा पाठ चलता।
हाँ।
हाँ, बीच में गए, भोजन किया तो वापस आके पाठ करने बैठ गए
बस वो एक ही काम हो।
बस
और वो लकवा ठीक हुआ और उसके बाद में तीस साल निकाले।
पैंतीस साल।
अभी शरीर तो अब छूटा है चार पाँच साल पहले,
हाँ पैंतीस साल।
हाँ।
और भगत जी कोई चालीस साल होने को आए, उसके पहले की बात है।
वो लकवा हुआ वो पैंतीस साल निकाले।
लग पैंतीस साल निकाले, कोई जरूरी नहीं है बुटाटी जाना, बाप जी है ना। लेकिन भाई ऐसा वैसा करेंगे तो बाप जी सुनते भी है, उससे ज़्यादा सुन ले, कम सुन ले, जल्दी सुन ले, वो उनकी मौज पर है।
हिम्मत है हरेक करे।
हमारा जिसमें भला होगा वो तरीका बाप जी अपनाएंगे, मान स्वीकार करेंगे। भोजन सदा सूक्ष्म कर, भोजन सदा सूक्ष्म करे, नींद को तू कम करे। ये बड़ा विघ्न है, बाहरी विघ्न। भोजन सूक्ष्म का मतलब मात्रा में थोड़ा ही नहीं है।
मान लो मात्रा में थोड़ा करे, रोज हलवा बना के खा ले, तो बाजरी का सोगरा खाएगा दो, हलवा खाएगा उससे आधे आटे का, चौथाई आटे का, तो कहते मैंने सूक्ष्म कर दिया। वो सूक्ष्म नहीं हुआ। सूक्ष्म का मतलब है हल्का, सादा, शुद्ध, पवित्र और मात्रा में भी थोड़ा भोजन करे।
हाँ मात्र।
और बाप जी साहब ने जो प्रवचन बाप जी के छपे हैं उनके अंदर ये बात बाप जी ने फरमाई है कि भोजन कम करे, उपदेश के वचन में है ये बात। और लिखा है कि शाम का भोजन निश्चित तौर पर मात्रा से कम करे, एक चौथाई, बाप जी ने काम लिया ये सब, एक चौथाई भोजन शाम का अवश्य ही कम होना चाहिए। फिर कम के अलावा भोजन सादा भी होना चाहिए। अपने एक बहुत बड़े सत्संगी थे पूजनीय आसीबाई जी, उन्होंने बाप जी साहब से अर्ज किया कि बाप जी साहब आप तो फरमाते हैं कि घी शक्कर ज़्यादा खाना ठीक नहीं है, रजोगुणी है। एक सत्संगी का नाम लिया, वो नाम तो मैं नहीं लूँगा, बोला कि वो तो वो एक सौ ग्राम का स्टील का चम्मच आता, उतना घी भोजन में लेते ही थे रोज। पुराने लोग लेते हैं अभी भी, अपने यहाँ तो घी तो छूटा नहीं, राजस्थान में थड़ी में तो बहुत ज़्यादा खाते हैं। तो बाप जी फिर उनको जो है वो नाम की दात या दौलत कैसे मिलेगी? आप तो फरमाते हैं कि भाई चिकना चुपड़ा खाए के, वो एक कबीर साहब के दोहे पर बाप जी फरमा रहे थे, तो आसी बाई जी ने बीच में प्रार्थना हाथ जोड़ के की कि आप तो कहते हैं कि चिकना चुपड़ा खाए के गला कटावे कौन, बकरी पाती खाते हैं ताकि काडी खाल जो जन, वो तो बकरी के बारे में है, लेकिन एक कबीर साहब की साखी में है उसकी एक लाइन, हाँ, रूखा सूखा खाए के ठंडा पानी पीव, देख पराई चुपड़ी मत ललचावे जीव।
कौन? जीव। जीव।
एक दूसरी साखी जिसमें यह है कि चिकना चुपड़ा खाए के गला कटावे कौन।
खुश हो खिचड़ी खाई जामे हो तो चिकनी चुपड़ी खाई के।
गला कटावे गला कटावे
हाँ, खुश खाना है खिचड़ी जामे है टुक नॉन, एक चिमटी नमक तो डाल सकते हैं, और चिकना चुपड़ा खाए के गला कटावे कौन। तो वो एक उदाहरण अपने ही सत्संगी थे, वो अब नहीं है दुनिया में, आसी बाई जी भी नहीं है, बाप जी धाम पधार गए। वो सत्संगी जिनके बारे में ये बात पूछी गई वो भी नहीं है, फिर भी उनका नाम नहीं ले सकता। आसी बाई जी ने कहा कि वो तो एक गोल चम्मच सौ ग्राम का जो दाल वाला होता है उतना घी लेते हैं, तो फिर दो उनको नाम की दौलत कैसे मिलेगी? तो बाप जी ने कहा काहे को मिलेगी, नहीं मिलेगी, नहीं मिलेगी। वहाँ कोई पोपाबाई का राज है क्या जो मिल जाएगी?
हाँ बाबा
जो कह दिया कबीर साहब ने कहा तो वो सत्य है, वही बात कही है, लेकिन वो उन्होंने जो कह दी तो उसके बाद में तो अब कानून ही बदल नहीं सकता ना कोई, उनके कानून को कौन बदले। और वो इसलिए कि ये रजोगुणी है। तो भोजन करे सादा, और करे मात्रा में कम। आगे भोजन विवेक में तो बड़ी बातें हैं, भोजन पवित्र हो, मेहनत की कमाई का बनाया हुआ हो, ताज ताज़ा हो, बीमार करने वाला भी नहीं हो, रजोगुणी भी नहीं हो, तामसी भी नहीं हो, नशा वाली चीज़ें भी नहीं हो, हल्का फुल्का भोजन हो, शरीर भी अच्छा रहे, अपनी मेहनत से कमाया होता है वो पवित्र होता है। अपनी मेहनत से कमाया हुआ भोजन पूरा पवित्र पूरा पवित्र नहीं होता, तब फिर पूरा पवित्र कैसे होता है? अपनी मेहनत से कमाए हुए, उपार्जित किए हुए जो सामान जो पर बनाया, भोजन बनाया या पैसा कमाया, उसका एक हिस्सा पहले दीन गरीब की सेवा में नहीं लगा तो बाकी का जो बचा हुआ वो भी अभी पवित्र नहीं है और उसको खाने से संस्कार अंतकरणों पर जो है ना अच्छा असर नहीं पड़ेगा, अंतःकरण शुद्ध पवित्र निश्चल नहीं होंगे।
हाँ
जैसा खावे अन्न वैसा होवे मन, नहीं है अपने कहावत, बिल्कुल सच्ची बात है। जैसा खावे अन्न का मतलब है मेहनत से कमाया हुआ पवित्र अन्न, वैसा खाएँगे तो फिर मन भी पवित्र होगा। अभी अपने गुणावन की बात पर ही ये बात बाप जी ने फरमाई है, गुणावन नहीं छूटती तो उसका ये अगला उपाय भी है। समय कम है इसलिए संक्षेप में चर्चा कर लेते हैं। नींद को तू कम करे, नींद को कम करना जरूरी है। नींद जो है ना, ये आलस और प्रमाद, आज आज सब सो जाते हैं, कल से तो फिर उठना ही है, ये भी कल कभी आने वाला नहीं होता। और इस समय ऐसा करते करते अपन सब बूढ़े हो गए हैं, और जो नहीं हुए उन भाइयों से भी हाथ जोड़ करके मेरी प्रार्थना है, और जो अपन बूढ़े हो गए हैं अपन लोगों से भी अब बाप जी साहब का हुक्म है कि नींद तो कम होनी ही चाहिए। लेकिन अब सबके शरीर, एक कलयुग का विघ्न भी आता है ना बीच में, सबके शरीर तो रोगी हो गए हैं। अब डॉक्टर कहता है नींद पूरी लो, नहीं तो साइकोलॉजिकल समस्याएं होने लग जाती है। नींद कम आने से हार्ट पे लोड ज़्यादा पड़ता है, दिमाग की नसें कमज़ोर होती है, तो आठ घंटे नींद लेना ज़रूरी है, ऐसा कहने लग जाते हैं डॉक्टर बीमारों को। उनके बीच में सामंजस्य से कहीं बैठाना पड़ेगा, दोनों बातें सही है। मन में सदा धीरज धरे, धीरज के बगैर क्या नहीं मिलता? प्रेम नहीं मिलता। और धीरज आएगा कब? जब बाप जी के प्रति गहरा प्रेम होगा। प्रेम बिना धीरज नहीं, बिरह बिना बैराग, सतगुरु बिन जावे नहीं, मन मन सा का दाग।
राग नहीं सागा दाग कानून
ये कानून भी, कानून तो सारे कबीर साहब ही बना गए, क्योंकि वो शुरू में संत मत कायम किया उस दिन सब कानून उसी दिन बना दिए। और एक ही है, जो बाप जी ने फरमाया वही उन्होंने फरमाया, जो उन्होंने फरमाया वही बाप जी ने फरमाया, दोनों एक ही हस्ती थे, तो सब संतों के वाणी वचन एक ही है। प्रेम बिना धीरज नहीं, प्रेम के बगैर धैर्य आएगा नहीं। तो प्रेम बाप जी से जोड़ें और मन में कोशिश करें कि मजबूत बना रहे मन। धीरज कब छूटता है? जब संकट आता है तब छोड़ देते हैं अच्छे अच्छे धीरज।
हाँ बस छूट जा।
भुखमरी आ जाए, बीमारी आ जाए, जैसे अभी सोचा कि लकवा आ जाए, एक सत्संगी को लकवा हुआ था, वो चले गए दुनिया से, इसलिए नाम तो उनका फिर भी नहीं लूँगा। तो वो बुटाटी जाने लगे तो पहले आए दर्शन करने के लिए गुरुद्वारे आश्रम में, नहीं तो अपने को क्या पता चलता।
अच्छा।
बोला कि बुटाटी जाना पड़ेगा, लकवा हो गया। तो वहाँ पता नहीं कौन सत्संगी खड़ा था, उसने कहा बुटाटी क्यों जाते हो बाप जी के, तो अपन तो बाप जी का भरोसा रखें तो बुटाटी जाने की ज़रूरत नहीं है, बाप जी साहब का तो रास्ता ऐसा नहीं है। तो उन सत्संगी ने कहा मेरे को बाप जी ने फरमाया कि तू बुटाटी चला जा। ये कहा था, झूठ नहीं बोलता, मेरे को क्या मिलेगा झूठ बोलने से। तो मैं भी सुन रहा था, कान पकड़ लिए, बाप जी मुझे तो बचाना है ऐसे, कभी समस्या तो आ ही जाएगी। बोला मेरे को बाप जी ने हुक्म दिया है कि तू जा, तो अब इसलिए जा रहा हूँ। तब तो बहुत बढ़िया बात है, जाओ भाई, कौन मना करे। तो धीरज तो संकट में छूट जाता है, लेकिन कोशिश हमको करनी है। अपनी कोशिश करने के बाद में शुरू में मैंने निवेदन किया था, मदद बाप जी दया करके करेंगे और तब निभेगी बात। तो धीरज हमेशा रखे और फालतू की कल्पना न करे। ये हमारा मन जो है ना शेख चिल्ली है ना पागल है पूरा, ये तो हम छिपा लेते हैं। तब अगर मैं मेरे मन में जो जो बातें उठती है वैसी की वैसी आप सब लोगों को कहूँ तो आप सब लोग मुझे पहली बात तो कह ही नहीं सकता।
कही जी कही कही नहीं कह नहीं सब कह
ऐसा किसी किसी महापुरुष ने कहा है कि मेरे मन में ऐसी गलत बात उठी, मैंने ये गलत काम किए, और वो धन्यवाद के पात्र हैं, उनके पांव पूजने चाहिए, इतने हिम्मत वाले जिन्होंने ऐसी ऐसी बातें कही।
गलती
और ऐसा हर एक कर ही नहीं सकता, अपन तो बहुत निर्बल हैं। और यदि सचमुच में आप लोगों को सबको पता चल जाए ना कि मैं जैसी जैसी बातें सोचता हूँ, तो आप लोग मेरा मुंह भी नहीं देखेंगे और मुझे पागल भी मानेंगे, गंदा भी मानेंगे, नीच अदम जितनी बातें सब मेरे ऊपर लागू होती है और बात सत्य भी है। इसलिए किस बात का फिर अहंकार करें, फिर किस बात के लिए दूसरों के अवगुण देखें। कभी दूसरों के अवगुण देखने नहीं चाहिए। और ये बात कहने का मुझे हक नहीं है, मैं खुद देख लेता हूँ, लेकिन शायद कोशिश करता हूँ, और हम सबको ये कोशिश करनी चाहिए, किसी की गलती की जानकारी तो होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि उससे हमारा प्रेम है। तो यदि जानकारी नहीं होगी और उससे प्रेम करेंगे तो वो दोष हमारे अंदर भी आ जाता है। जिसका प्रेम से संग करेंगे उसका रंग लगेगा, अच्छे के संग का अच्छा रंग लग जाएगा, बुरे के संग का बुरा रंग लग जाएगा। तो अच्छाई और बुराई सबके अंदर है। शुद्ध भले आदमी कहाँ से ढूंढ के लावे दुनिया में? वो तो एक महापुरुष होते हैं, बाप जी साहब थे, माता जी साहब थे, और कहाँ से लाएं? तो वो तो मिलेंगे नहीं। अब भले लोगों का साथ करना तो उनके अंदर एक एक दो दो बुराई भी होगी ही होगी।
लेकिन वहाँ पे हमको रास्ता दिखा दिया संतों ने, साधु ऐसा चाहिए जैसा सूप सुभाए, सार सार को गई रहे थोता दे उड़ाए। हम गुण गुण लेवें, इसलिए किसी के अंदर बुराई है उसकी चर्चा करने से परहेज नहीं है, उसकी निंदा करने की नीयत से, उसको बदनाम करने की नीयत से, चुगली की नीयत से, और उसके ऊपर अपना अहंकार थोपने की नीयत से, उसको अपने से हेटी हेटा मानने की नीयत से उसकी दोष नहीं बताने चाहिए, नहीं गिनने चाहिए। लेकिन हम उस दोष से बचे रहें, उसका संग करेंगे, उनमें जो अच्छी अच्छी बातें हैं वो सीखनी है, लेकिन उसके अंदर कोई एक दो बुराई भी है उसको भांपना है और उससे फिर दूर भी रहना है। तो भांपने के लिए वो ऐसा नहीं कि भाई फला आदमी है, अब वो जो है ना आलस तो ज़्यादा ही करते हैं, लापरवाह ज़्यादा ही है, ऐसा कहने से मैंने उसकी निंदा नहीं की। ऐसा कहने से मैं सावचेत हो गया कि उसके अंदर वो कमी है, वो अपने अंदर ना आवे। इतना ही देख सकते हैं किसी के अवगुण, बाकी अवगुण से बचना है। बैठे तू आसन दृढ़ा कर, बाबजी साहब ने उपदेश के वचन में फरमाया है कि बैठे तो कमर को सीधी करके मजबूती के साथ बैठे। फिर आगे स्वयं दया करके उसकी व्याख्या करी। मजबूती का मतलब ऐसा नहीं कि बैठे तो पाँच मिनट भी पाँव को आगे पीछे करना लग गए कि ये तो पाँव दुखने लग गए, ये तो दुखेंगे ही। कलयुग का शरीर है, कलयुग का शरीर नहीं दुखेगा तो फिर क्या सतयुग में दुखेगा? तो कलयुग में दुखना चाहिए, तो दुख रहे हैं, तो फिर कलयुग में ही हमको तो ये करना है। बाप जी का अभ्यास कलयुग में बनता है, हमको कलयुग में मौका मिला है और ये सुंदर है मौका जो मिला है हमें। कलयुग में ही संतमत के अंदर बाप जी ने दया करके प्रवेश दे दिया, अपनी शरण में ले लिया, अपनी सत्संग में बैठा दिया। कलयुग में ही करना है, इसी शरीर के साथ करना है जो करना है। अब है जैसा कारी कारी कुटके वाला है तो यही काम लेना जितना ले लेना। इसलिए बाप जी ने कहा थोड़ी मजबूती, ज़्यादातर क्या होता है शरीर की मजबूरी भी होती है, लेकिन उसके पहले ही मन कमज़ोर है, पाँव दुखेंगे उसके पहले ही हम बैठेंगे ही नहीं, या उसके पहले ही जो है ना हिम्मत हार के सो जाएंगे, तब तो कुछ हो ही नहीं पाएगा। तो बैठे तू आसन दृढ़ा कर, चित्त को एकाग्र कर। आसन तो शरीर का हो गया, अब चित्त तो चंचल है ही है, वो तो कभी रुकता ही नहीं। समुद्र में जितनी लहरें आती है, हमारे मन की कल्पनाएं कहते हैं उससे ज़्यादा है। शायद कबीर साहब ने ही फरमाया है, समुद्र लहर तो थोड़ियाँ, यानी समुद्र की लहर तो अनंत हैं, कभी रुकी नहीं जब से समुद्र बना, पृथ्वी बनी, समुद्र में पानी आगे भरा गया, उसके बाद से लहर तो उठना बंद हुई नहीं, तो भी महापुरुषों ने कहा कि हमारे मन की लहरें उससे ज़्यादा है।
उससे ज़्यादा है।
अब लो, तो बाप जी ने कहा कि फिर तो ऐसी कल्पना वाले चित्त में तो हमारा दर्पण जब इस तरह से चंचल होगा, चलायमान पानी के अंदर अपना चेहरा देख सकते हैं क्या? तो चलायमान चित्त में बाप जी के दर्शन कैसे करेंगे? तो नहीं करेंगे। नहीं करेंगे तो इसका मतलब है पहले चित्त को, चंचलता को कम करना ज़रूरी है। इसके लिए भी प्रार्थना, इसके लिए भी कोशिश। भगवान कृष्ण ने गीता में अर्जुन को कहा कि अर्जुन, मन को वश में करना सचमुच में बड़ा कठिन है, फिर भी किया जा सकता है। वहाँ उन्होंने दो उपाय बताए, एक तो निरंतर अभ्यास और दूसरा वैराग्य के सहारे करे वो अभ्यास। और अपने बाप जी साहब के उपदेश में भक्ति वो तो ज्ञान मार्गी है, बाप जी साहब का रास्ता प्रेम मार्गी है, भक्ति का रास्ता है संतों का। इसमें तीसरा और बड़ा उपाय बाप जी की दया का सहारा। तो अपने लिए तो और भी सरल हो गया अभ्यास, वैसा वैसा कोशिश, अभ्यास यानी कोशिश वही करनी, वैराग्य के साथ करनी, यानी दुनिया में लगाव न रहे, बाप जी के प्रति प्रेम रहे। दो बातें। तीसरी बातें, हमें तो बहुत बड़ी नेमत हासिल है, वो है बाप जी की दया का सहारा। तो बाप जी की दया की मदद मांगता रहे, दीन भाव से मांगने पर ही दया की जाती है, तभी मदद मिलती है। तो दीनता के अंग के साथ निरंतर बाप जी से मदद मांगे, प्रार्थना करता ही रहे, करता ही रहे। मन को रोज यही प्रार्थना करनी चाहिए, बाप जी दया करो, कुछ देर मेरे मन को निश्चल करिए, कुछ आपका नाम का सुमरण करवा लीजिए। आपका ध्यान बनता ही नहीं है तो टूटा फूटा ही ध्यान बन जावे, जैसी दया तो कीजिए। मैं पूरा सही ध्यान करने के काबिल अभी नहीं हुआ, तो थोड़ी शुरुआत तो दया करके कीजिए। आज एक घंटे के लिए तो मेरे मन को निश्चल कर दीजिए। आपके लिए क्या इतना भारी है? नहीं है बाप जी के लिए भारी। यदि अपन सच्चे तौर पे प्रार्थना जब सुमरण भजन में बैठे और उस समय में ये प्रार्थना करके बैठे और वो प्रार्थना यदि हमारी अजीजी वाली होगी तो बाप जी दयालु हैं, सुनते हैं।
बैठो।
चित्त को एकाग्र कर, शब्द का तू ध्यान कर, सुरता गगन में छोड़ दे। अब ऊपर आया था कि एकांत में नित ध्यान धर, और अपन ने उस समय कहा था भी ध्यान का तो हुक्म ही है कि गुरु स्वरूप का ध्यान करना है। यहाँ पे एक नई बात कह दी, चित्त को बैठे तू आसन दृढ़ा कर, चित्त को एकाग्र कर, शब्द का तू ध्यान कर, सुरता गगन में छोड़। या फरमाया शब्द का ध्यान करना है, सुरत को गगन मंडल में छोड़ना यानी गगन मंडल की तरफ उसका रुख कर देना है। अभी जगत में, संसार में, माया में, भवसागर में नीचे की तरफ उसका प्रवाह है, रुख है, ख्याल है, उसको उल्टा मोड़ देना, वो तो सरल है। लेकिन वहां फरमाया शब्द का तू ध्यान कर।
शब्द का ध्यान करना है। अब ध्यान तो किसी रूपवान का ही किया जाता है, शब्द तो अरूप ही है। तो ये दो अलग अलग बातें हमको महसूस होता है कि ऐसा फरमाया बाप जी ने, एक जगह ऐसा फरमाया, दूसरी जगह ऐसा फरमाया, दो बातें फरमाई, किसका पालन करें, कैसे करें। दरअसल में दो बातें नहीं हैं, बात एक ही है। बाप जी साहब अंदर में शब्द रूप हैं और बाप जी साहब का जो बाहर जगत में रूप था वो स्थूल देह मनुष्य शरीर का था, वो एक प्रतिबिंब जैसा था, जैसे कांच में हमारा मुंह दिखता है ना, वैसे वो जगत में दिखाई देते थे। दरअसल में तो जो सत्य देश का, सतलोक का सत शब्द है, सतगुरु शब्द है, वही बाप जी के रूप में, वही माता जी साहब के रूप में, वही सब संतों के रूप में जगत के अंदर विराजमान कुछ समय तक के लिए रहे। वो इसलिए कि हम पहचाने कैसे, सत शब्द को कैसे पहचाने। सतगुरु शब्द मुंह से बोलने वाला नाम तो सतगुरु नाम नहीं है, ये तो आप सब लोग तो जानते हैं कि सतगुरु नाम तो उस दुनियात्मक नाम का को कहा गया है। सतगुरु शब्द का मूल स्वरूप तो वही है, दुनियात्मक रूप। तो दुनियात्मक को पहचानेंगे कैसे, तो उसके दो तरीके बता दिए। एक तो उस नाम का वर्णात्मक रूप बता दिया, सतगुरु दयाल, सतगुरु दयाल, सतगुरु नाम, सत्य नाम, वो उसका वर्णात्मक रूप है। उसको प्रेम के साथ जपना है, मन ही मन निरंतर स्मरण करना है, कभी भूलना नहीं। दूसरा, बाप जी साहब को जो देह स्वरूप था वो भी उसी सत्य शब्द का ही धारा हुआ हमारे देखने में आने लायक रूप था, जिसको हम देख सकें, जिसको पहचान सकें, जिससे प्रेम कर सकें, जिनके साथ रह सकें, जिनकी सेवा कर सकें, जिनको हमारी गरज सुना सकें, जिनको हमारी अर्जी सुना सकें, हमारी गलती पर जो हमें डांटे, जो हमें लाड करे, प्यार करे, ताड़ करे, मार करे, ये प्रेम के अलग अलग रूप हैं। ताड़ मार भी बाप जी के प्रेम का ही स्वरूप है, इसलिए सोचेंगे ये तकलीफ पे क्यों आई, और ये तो उनकी तरफ से आया हुआ प्रेम है, तकलीफ कहाँ है। मान लो आज अपने ऊपर कोई संकट आता है, कोई अचानक समस्या आती है, तो ये बाप जी साहब की तरफ से आई है, इसलिए बड़ी शुद्ध पवित्र दिव्य और प्रेममयी और मधुर भी है। तकलीफ भी मीठी होनी चाहिए, मीठी लगनी चाहिए। क्यों? इसलिए कि बाप जी की तरफ से आई हुई है, बाप जी की भेजी हुई है, तो सब अच्छी ही है। उसको कैसे कहें खराब है? खराब अगर कहें, मुंह से मीठी कहें और दिल में कड़वी लगे तो वो भी बात नहीं चलेगी, मीठी लगनी चाहिए। देखिए, अब एक तो नाम लेके ही उदाहरण दे देता हूँ। अपने एक सत्संगी भाई थे बालक दास जी, तो आखिरी दिनों में फिर चलना फिरना बंद हो गया, तो लोहियंग चौक में मकान ऊपर पे वो कमरे में रहते थे, नीचे उतरना तो संभव नहीं था, नाल तो वहाँ देखी हुई है सब भाइयों की कैसी है, खुली नाल थी, तो ऊपर ही रहते थे, तो गुरुद्वारा आना जाना बंद हो गया। तो माता जी साहब स्वयं दया करके चार पाँच दिनों में कभी वहाँ पधारते थे शाम के समय।
तो एक दिन बाप जी ने, माता साहब ने पूछा, कैसे हो बालक? बोला, बड़ी दया है बाप जी, माता जी बड़ी दया है बाप जी साहब की। तो माता साहब सोचा कि देखो कितने शुक्रगुजार हैं कि इस तकलीफ में कह रहे हैं बड़ी दया है। अब खड़े नहीं हो सकते, नीचे नहीं उतर सकते और बैठे बैठे सुमरण कर रहे हैं। जब माता साहब पधारे थे तब ध्यान में बैठे थे, शाम के चार पाँच बजे के बीच का समय था। तो बाप जी साहब, माता साहब ने फरमाया कि नहीं, शरीर तो आपका बहुत कमज़ोर नज़र आ रहा है, तकलीफ है। इतना बाप जी के मुंह से, माता जी साहब के मुंह से सुना और वो तो प्रेम में गदगद हो गए, बोला माता जी साहब, माता जी मेरे को क्या तकलीफ है, अगर मैं ये तकलीफ बाप जी दया करके मुझे अपंग नहीं करते तो मैं दुनिया में जैसे पूरी उम्र भटकता था और भटकता ही रहता, और फिर तो समय तो नज़दीक आ गया, जाने का समय आ गया, तो बाकी का जो समय बचा वो भी मेरी भटकने में, जैसे मैंने पुराना समय सब बिता दिया वैसे ही मैं इधर उधर भटक के इसको भी बर्बाद करता ही ज़रूर करता। तो बाप जी की बड़ी दया है कि मेरे को अपंग कर दिया, अब एक जगह बैठा बैठा कर सुमरन, नहीं करेगा तो क्या करेगा। ये बाप जी की दया है। अब देखिए वो इसमें दया महसूस कर रहे थे और इस बात को बनावटी तरीके से नहीं करते, कहते कहते वो गदगद हो गए, उनके आंखों में आंसू आ गए। यह है शुक्रगुजार होना कि उस तकलीफ में भी खुश थे। इसके अलावा एक उदाहरण और था। अब पुराने सत्संगी तो बड़े महान थे। एक सत्संगी भाई थे चंपालाल जी धूत, पाली में गुरुद्वारे के बाहर वाले कमरे में रहने लग गए थे। तो आखिरी दिनों में वो ऊपर सत्संग भवन में आना सरल नहीं था, तो बैठे हुए, क्योंकि चार पांच सीढ़ियां तो पहले उधर से चढ़ो, नीचे के कमरे से आओ तब, और फिर जो है ना चौक में और सीढ़ियां लगी हुई उनको चढ़ो तब बरामदे में आओ, तो वो बैठे बैठे सीढ़ियां चढ़ते थे। तो एक बार माता साहब पाली पधारे, दोपहर का समय था और सत्संग भवन में वो बैठे हुए सुमरण कर रहे होंगे, प्रार्थना कर रहे होंगे, तो वो निकल करके बाहर आए बरामदे में। तो वो तो बैठे थे, खड़े तो हो ही नहीं सकते थे, और माता साहब खड़े थे, नीचे झुक के बोले कि कैसे हो चंपालाल जी। इतना सुनते ही चंपालाल जी की आंखों में आंसू आ गए। बोला माता जी मेरे को क्या तकलीफ है, बाप जी साहब ने मुझे अपनी छाती से लगा रखा, उन्होंने गोद में उठाया हुआ है, तो मुझे तो कोई तकलीफ नहीं। अब देखिए नब्बे साल की उम्र का सत्संगी जो खड़ा नहीं हो सकता, वो ये कि देखो मेरे को तो अपंग कर दे, मैं उठने घूमने फिरने लायक नहीं रहा, बाप जी सुनते ही नहीं है, मेरे तो कोई सेवा करने, उनके तो वो सेवा करने वाला नहीं था। तीन लड़कियां थी, तीनों तो अपने ससुराल में थी, हालांकि आखिरी समय में और बाप जी की दया रही, एक के अंदर ऐसी प्रेरणा हुई कि वो पाली से उनको ले गई अपने घर और कुछ दिन उनकी सेवा का लाभ उठाया।
और शरीर वहाँ उसके घर छोटा तो अच्छा हुआ, सार संभाल आप जो सब जगह साथ ही है। तो उन्होंने ये फरमाया, उन्होंने ये अर्ज किया कि मेरे को क्या तकलीफ हो सकती है, बाप जी साहब ने मुझे अपनी छाती से लगा रखा, मैं तो उनकी गोद में हूँ। जो इस तरह से महसूस करता है सचमुच में, वो बाप जी की गोद में ही है।
खाट ऊपर कभी सोए नहीं
हाँ, गुरुद्वारे में खाट लो बंसीलाल भाई साहब स्वयं बीमार हो गए, नागौर के गुरुद्वारे में शरीर छोटा, खाट कभी काम नहीं ली।
कभी नहीं सोया। चालीस साल मैंने देखा था।
बड़े बड़े गुण थे बड़े सत्संगियों में, अपने को सीखने चाहिए। जल से रचा जो जिस्म को, हरदम जिक्र उस इस्म को, जिन्होंने, जिस सत्ता ने जल की एक बूंद से हमारा ये इतना सुंदर शरीर बना दिया, हर समय उसी का जिक्र, उस जोहर का, उस मालिक के उस प्रताप का जिक्र यानी उसी का स्मरण चालू रहना चाहिए। ये क्या बात हुई? किसने बना दिया जल की एक बूंद से इतना सुंदर शरीर? बाप जी के नाम की सत्ता ने, शब्द की सत्ता से ही ये पूरा जगत रचा गया है। उसी के आश्रय टिका हुआ है और उसी के आश्रय हम जगत में उतर करके भी आए और उसी के सहारे वापस जाकर के बाप जी के चरणों में पहुंचेंगे। सब कुछ जो है प्रताप सतगुरु शब्द का है। और इस बात को अलग अलग संतों ने अलग अलग तरीके से फरमाया। एक साखी, एक दोहा माता साहब हमेशा फरमाया करते थे, दुल्हन ऐसे नाम की कीन चाहिए खोज, चारा पील पिपील को जो पहुँचावत रोज।
चारा पील।
माता साहब फरमाते थे ना, दुल्हन ऐसे नाम की कीन चाहिए खोज, कि जो हर प्राणी मात्र को जो भोजन पहुंचाता है, पील यानी हाथी, पिपील यानी चींटी, हाथी से लगा करके चींटी तक का जो पेट भरता है वो कौन है? वो है सतगुरु नाम। दुल्हन ऐसे नाम की कीन चाहिए खोज, इसका मतलब अपने को तो मिल गया सतगुरु दयाल है वो नाम, नहीं, वो तो बाप जी ने उसका वर्णात्मक परिचय बताया है। नाम तो घट में है, दुनियात्मक है, धुन रूप है, वो कहाँ मिला, उसकी खोज करना है। ये उपदेश सभी संतों ने एक तरीके के दिया। प्रेम प्रकाश में बाप जी ने फरमाया,
निस दिन घट में
निस दिन घट में खोज कराई, जो सो, जो सतगुरु पूरण सुखदाई। जो सतगुरु नाम या जो मालिक या जो बाप जी का शब्द रूप है, जो पूर्ण ही सुख का भंडार है, उसकी घट में खोज करनी है कितनी? निस दिन, रात और दिन उसी की खोज में लगा रहना। यही इसमें फरमाया, हरदम जिक्र उस इस्म को, हरदम उसी में ख्याल लगा रहे, उसी के धुन में लगा रहे, उसी के सुमरण में लगा रहे। बाप जी के रूप का ख्याल, सतगुरु नाम का सुमरण और दुनियात्मक शब्द की गुंजार में चित्त लगा रहे, ख्याल उधर लगा रहे, तवज्जो उधर लगी रहे, हमारी सुरता उधर लगी रहे। अगर ऐसा हो पाएगा तो, ऐसा हो पाएगा तो बाप जी साहब ने फरमाया कि फिर तो कोई डर है ही नहीं, हो तो निकाल दो, संशय रखने की जरूरत नहीं। फिर डर न कोई किस्म का वसुदेव संशय छोड़ दे। बाप जी ने कहा फिर कोई डर नहीं है। डर किसका है? डर है काल का। मौत भी काल के हुक्म से चलती है और काम क्रोध लोभ मोह अहंकार उसके मन उसका दूत है और ये मन के सेनापति हैं, अलग अलग योद्धा हैं। माया उसकी छल कपट करने वाली दासी है जो हमें भ्रमित करती है, लुभाती है, भूल में डालती है। सब सत्ता काल की है, निरंजन भगवान की है। लेकिन काल शब्द के पास नहीं जा सकता। दो सत्ताएं हो गई बाप जी की सत्ता के बाद में, एक है सतगुरु शब्द की सत्ता, दूसरी है काल की सत्ता। बड़ी है सतगुरु शब्द की सत्ता। यदि हम सतगुरु शब्द से इस तरह का नाता जोड़ लें, तीन रूप हुए थे देखिए, एक तो बाप जी भी सतगुरु शब्द का रूप है, इसलिए बाप जी के रूप का ध्यान, बाप जी के स्वरूप में, ख्याल में, उनके दर्शनों में, दर्शनों की मांग भी उसका एक अंग है, उनके स्वरूप का ध्यान भी उसका दूसरा अंग है, दर्शनों के लिए रोना भी उसका एक अंग है। और तीसरा वर्णात्मक नाम में हर समय सुमरण चलता रहे, मन ही मन, सांसों सांस। और ख्याल, तवज्जो, हमारा, हमारी सुरता उस दुनियात्मक नाम की गुंजार में लगी रहे। और कभी भीड़ भाड़ में बाहर बात करते वक्त, दुनिया के काम करते वक्त वो गुंजार न भी सुनाई दे, उधर से ख्याल हट जाए, तो उसके वर्णात्मक नाम के सुमरण में लगा रहे। निस दिन सतगुरु सतगुरु रटे, वासुदेव सब संकट कटे। अपन सोचते हैं संकट ये छोटे वाले, ये तो सब कटेंगे ही, ये तो छोटे हैं ना, इनमें क्या। सबसे बड़ा संकट काल का है।
वो भी कटेगा। सबसे बड़ा संकट आवागमन का है, सबसे बड़ा संकट मौत का है। वापस जन्मना, मरना, कर्मों का भी बंधन बहुत भारी है, विकराल है, सारे ही कट जाएंगे ना। बाप जी ने फरमाया, ये भी प्रेम प्रकाश के अंदर ही है, बाप जी साहब का उपदेश है, बाप जी साहब का दिव्य वचन है। निस दिन सतगुरु सतगुरु रटे, वासुदेव सब संकट कटे। ये तो हुआ संक्षेप में बाप जी साहब के वाणी वचन का, बहुत संक्षेप में। अब वापस शुरुआत किधर से करनी? तीन बातों में ध्यान लगाना है, वर्णात्मक नाम के सुमरण में, बाप जी साहब के स्वरूप के ध्यान में और शब्द की धुन में। लेकिन फिर इसमें शुरुआत कैसे होगी? बाप जी साहब के स्वरूप का ध्यान करना थोड़ा मुश्किल है। बाप साहब ने फरमाया कि ध्यान करना सरल है, लेकिन जब तक बाप जी साहब के देह रूप में गहरा प्रेम नहीं होगा तब तक ध्यान जमता नहीं। और जब तक बाप जी साहब के स्वरूप में गहरा प्रेम नहीं होगा तब तक शब्द की दात दी नहीं जाएगी। जब तक निर्मलता नहीं आएगी, अंतःकरण पवित्र नहीं होंगे, शब्द की दात नहीं दी, दी नहीं जाएगी। जब तक एकाग्रता नहीं होगी तब तक शब्द सुनाई नहीं देगा। तब शब्द का अभ्यास तो हो गया तीसरी स्टेज पर, दूसरी स्टेज पर आ गया बाप जी साहब के स्वरूप का ध्यान। और पहले स्टेज पर क्या रह गया? बाप जी साहब के वर्णात्मक नाम का, सतगुरु दयाल के वर्णात्मक नाम का हर समय सुमरण करे, बाप जी चित्त को निर्मल करे, चित्त को एकाग्र करे, बाप जी के देह स्वरूप में प्रेम बढ़ाता जाए, बढ़ाता जाए, और तब ध्यान में सच्ची कोशिश करे, अपने गुनाहों की क्षमा मांगे, कल्पनाएं कम करे, गुनावन कम करे, भोजन कम करे, नींद कम करे, समय बचावे, एकांत में ध्यान में कोशिश करे, ये सब आगे इसके अंदर शामिल हो गया। तो इस तरीके से शुरुआत करें, ये भी बाप जी का हुक्म है। बाप जी साहब ने फरमाया कि निस दिन घट में खोज कराई जो सतगुरु पूर्ण सुखदाई। सतगुरु जो पूर्ण सुखदाई हैं उनके तीन रूप हैं, बाप जी का नाम, वर्णात्मक नाम, दुनियात्मक नाम और गुरुदेव का स्वरूप। और चौथा तो वो सतदेश में विराजमान है ही है, वो बाप जी का निज रूप है। वो तो हमारे कल्पना में, हमारे गम के बाहर है, हम उसे लख नहीं सकते, अलग है, वो तो आगे की बात है। इस समय ये तीन साधन हैं, यही उपदेश देते थे, सुमिरण, ध्यान और भजन। यही संतमत है, यही सुर शब्द योग है। कोशिश करें, बाप जी से दया की भीख मांगते हैं, बाप जी दया करें, अपने नाम का वैसा सुमिरण जो आपको पसंद हो वैसा हमसे दया करके करवा लीजिए। जिस सत्संग के, जिस तरीके से सत्संग करने पर आप खुश होते हैं वो हमें करना नहीं आता।
तो दया करके हमसे वैसी सत्संग करवा लीजिए। जैसी प्रार्थना गरजमंदी के साथ, अजीजी के साथ, गरीबी के भाव के साथ, मोहताजगी के साथ करना चाहिए, वो हमें नहीं आती। जिस तरीके से दर्शन मांगने चाहिए, दर्शन मांगने की क्या दर्शनों की लालसा ही अभी दिल में नहीं है। तो दया करें हमें आपके दर्शनों की लालसा दें, आपके चरणों की सच्ची शरण दें, निष्कपट निर्मल जीवन बख्शें, आपके नाम का सुमरण बख्शें। जो जो ये सत साधन है, ये सब सत साधन है, सत्य के साधन है, सत्य को प्राप्त करने के साधन है। तो ये सब सत साधन हमें बख्शें। प्रेम पाठ में भी ये प्रार्थना में है और बाप जी साहब के प्रेम प्रकाश में दूसरी जगह भी इसका उल्लेख है। सत साधन में मन हमारा राचना चाहिए। जब कृपा योग जिस पर होती है उसका मन सत साधन में रचता है, यानी मन लगता है, हमारा नहीं लगता। तो दया करें बाप जी, उसके लिए हम प्रार्थना करें, भीख मांगें बाप जी दया करके सभी मुझे, मुझ गरीब को भी और सब सत्संगी भाइयों को, भाई बहनों पर दया करके यही दात बख्शे, इसी प्रार्थना के साथ विराम।
हम चाकर जिसके हुस्न के हैं।
हम
चाकर जिसके हुस्न के हैं।
वह दिलबर सबसे आला है।
वह दिलवर सबसे आला है।
उसने ही हमको जी बख्शा।
उसने ही हमको जी बख्शा।
उसने ही हमको पाला है।
उसने ही हमको पाला है।
दिल अपना भोला भाला है।
दिल अपना भोला भाला है।
और इश्क बड़ा मत वाला है।
और इश्क बड़ा मत वाला है।
क्या कहिए और नजीर आगे।
क्या कहिए और नजीर आगे।
अब कौन समझने वाला है?
अब कौन समझने वाला है?
हर आन हँसी, हर आन खुशी।
हर आन हँसी, हर आन खुशी।
हर वक्त अमीरी है बाबा।
हर वक्त अमीरी है बाबा।
जब आशिक मस्त फकीर हुए।
जब आशिक मस्त फकीर हुए।
फिर क्या दिलगिरी है बाबा।
फिर क्या दिलगिरी है बाबा।
बोलो परम संत सदगुरु स्वामी विश्वानंद जी साहेब की। बोलो परम संत सदगुरु दयालु माता जी साहेब की।
दया हो।
धन धन सदगुरु।
तेरा ही आसरा।
धन धन दाता जी।
तेरा ही आसरा।
धन धन माता जी।
तेरा ही आसरा।
बोलो सदगुरु दयाल की।
दया हो।